पिछले सत्रों में हमने सीखा कि भिन्न प्रकार के एक चर वाले रैखिक समीकरणों को हल कैसे किया जाता है। दोस्तों, इस सत्र में हम इस अवधारणा से जुड़ी कुछ गलतियों को देखेंगे जो हमें आसानी से असमंजस की स्थिति में डाल सकती है। इस समीकरण को देखिए। आप मुझे बता सकते हैं कि क्या यह एक चर वाला रैखिक समीकरण है? हमें पता है कि एक समीकरण को एक चर वाला रैखिक समीकरण तब कहा जाता है जब उसमें चर की उच्चतम घात एक होती है। ध्यान दें कि इस समीकरण में चर की उच्चतम घात एक है। तो यह एक रैखिक समीकरण होना चाहिए, नहीं? सीधे किसी निष्कर्ष पर मत पहुंचिए। इससे पहले कि हम किसी चर की उच्चतम घात को जांचें, हमें पहले समीकरण को सरल बनाना चाहिए। क्या आपको याद है कि इस समीकरण को सरल कैसे किया जाता है? इसके लिए हमने अपने पिछले सत्रों में वज्र गुणन की विधि देखी थी। वज्र गुणन करने पर हमें यह समीकरण मिलेगा। अब चलिए इस कोष्ठक को खोलते हैं। हमारा अगला चरण ऐसा दिखेगा। अब चर x की उच्चतम घात जांचने पर हम पाते हैं कि वह दो है। तो यह एक चर वाला रैखिक समीकरण नहीं है। इस उदाहरण से हमने समझा कि इससे पहले कि हम जांचें कि एक समीकरण रैखिक है या नहीं, हमें उस समीकरण को उसके सबसे सरल रूप में बदलना पड़ेगा। चलिए एक और आम गलती को देखें। मान लीजिए कि हमारे पास यह समीकरण है। क्या आप यहाँ x का मान खोज सकते हैं? यह हल करने के लिए एक बहुत सरल समीकरण है, नहीं? अगर हम बाएँ पक्ष को सरल करें तो हमें यह मिलता है। अब हम इस छह को दाएँ पक्ष में भेजेंगे तो हमें दाएँ पक्ष में शून्य मिलेगा। तो अब हमें क्या करना चाहिए? हम में से ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि x का कोई हल नहीं है, पर ऐसा नहीं है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यह समीकरण हमें क्या बताता है? यह समीकरण हमें बताता है कि x का मान एक ऐसी संख्या है जो तीन से गुना करने पर हमें शून्य देती है। क्या आप ऐसी कोई संख्या जानते हैं?
बिल्कुल सही। शून्य ही इकलौती संख्या है जो ऐसा कर सकती है। तो शून्य उत्तर है। X का मान शून्य के बराबर होगा। इस उत्तर को खोजने का एक और तरीका भी है। इस समीकरण में हम दोनों पक्षों को तीन से भाग देते हैं तो दाएँ पक्ष में हमें शून्य बटा तीन मिलता है, जो शून्य के बराबर होता है। तो हमें x शून्य के बराबर मिलता है। तो इस सत्र में हमने ऐसी दो गलतियों को देखा जो हम एक चर वाले रैखिक समीकरण हल करते वक्त करते हैं।